केरल की वाइनाड सीट पर लोग सभचुनाब 2024 के लिए शुक्रवार को दूसरे चुरण में बोटिंग पूरी होने के बाद अब उत्तर प्रदेश की अमेठी के सियासी रण में दाव पेश और तेज हो गया है ये उमीद जताए जा रही है कि आज राहूल गांदी की कोर टीम का कारिक्रम प्रस्ताबित है जिसमें यूपी के पदा धिकारियों को भी बुलाया गया है इसके चलते ये माना जा रहा है कि पार्टी आज यूपी की दो बजी हुई सीटों पर यानि अमेठी और राइबरेली सीट पर प्रतियाशी का एलान कर सकती है अगले सब तहा राहूल गांदी भी अमेठी पहुँचेंगे हाला कि तिथी अभी तैय नहीं मानी जा रही है बताया जा रहा है कि कोर टीम की रिपोर्ट के आधार पर ही आगे के कारिक्रम जारी किये जाएंगे जानकारी के मताबिक ये भी बताया जा रहा है कि अमेठी से एक बार फिर राहूल गांदी के इंद्री मंत्री स्मिर्ट्युरानी के खिलाफ चुनावी मैदान में उतर सकते हैं आज इसको लेकर CEC में कॉंग्रस अपनी महर भी लगा सकते है लेकिन खास बात ये है कि अमेठी या राय बरेली से नाम राहूल गांदी का चर्चा में है लेकिन उनके जीजा रॉबर्ट बार्डरा भी खुद चुनाव लड़ना चाहते हैं दरसल कॉंग्रस नेता प्रयंका गांदी वाडरा के पती रावर्ट बार्डरा भी का एक बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा कि वो पूरा देश उनके सक्रियर राशनीती में आने की एक्छा रखता है रॉबर्ट बार्डरा ने ये भी दावा किया कि अमेर्टी से मौजूदा सांसद स्मिर्टी रानी ने अपने वादे पूरे नहीं किये हैं इसमिर्थी के खलाफ बयान देकर रॉबर्ट बाडरा कहीं ना कहीं सीधे तोर पर राहुल गांधी को चुनाव लड़ना चाहते हैं। अब देखने वाली बात होगी कि पार्टी परिवारवाद का एक और आरोप अपने मत्थे लेते हुए रॉबर्ट बाडरा को टिकर देती है या फिर राहुल गांधी खुद अमेठी की कमान्स संभालते हुए नजर आएंगे।